जुन्जनू में आज गंतंत्र दिवस के मोके पर शहीद इसमारक पर शहीदों को याद किया गया गंतंत्र दिवस के जिला इस तर्य कारिक्रम में हिस्सा लेने आई महिला एंबालविकास मंतरी ममता भूपेश कारिक्रम में शामिल होने से पहले सरकेट हाउस से सीधा शहीद इसमारक पहुची जहां पर उन्होंने शहीद वेली पर पुश्पर चकर अर्पित किये और शहीदों को याद करते हुए उन्हें नमन किया इस मोके पर मम्ताब उपेश ने कहा कि जुनजनू शूर वीरो की धरा है यहां के शहीदों ने जान पर खेल कर देश की रक्षा की है और अभी भी कर रही है उन्होंने कहा कि उन्हें फक्र है कि वे जुनजनू में हैं यही नहीं सैनिको वे शहीद परिवार के कल्यान के लिए राजस्तान सरकार संकल्प बढ़ है इस मोके पर कलेक्टर लक्षमन जिंग कूडी समेट अन्य प्रशाशनी का दिकारी मोजूद थे वहीं मंत्री ने आमजन के साथ भारत्मा के जै और वंदे मात्रम के नारे भी लगाए और हाथों में तिरंगा लेकर उसे लहराया वही आज मैं शहीदों को नमन करना चाहती हूँ और मुझे खुशी है मुझे फक्र रहे कि जुन जिलाएक अपने आप में आर्मी के अंदर काम करने वारे लोगों के हिसाब से हिंदुस्तान के अंदर सरवच जिलों के अंदर से आता है यहां की शहादते, यहां के वर्तमान में, सैना में काम करने वाले हमारे नौजवानों के ज़स्बे को सलाम करना चाहूंगी और राजस्तान सरकार के माद्दे हम से सैनिक अल्यार्ण के लिए जो भी कार है हमारे जादा से जादा हम कर पाएंगे मानने मुखे मंत्री जी के निर्देशन में करेंगे आज ये शुबवसार है मुझे फक्र महसूस हुआ कि मैंने शहीद इस्मारक आके इनको श्रजदांजली अर्पित की ये मेरे लिए बहुत बड़ा गौरव का विश्य है